हेलो एवरीवन, आप सभी को मेरे यूट्यूब चैनल TouchExam में फिर से एक बार स्वागत है। आशा है कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और बढ़िया होंगे। सबसे पहले मैं बता दूं इस वीडियो का टॉपिक। सबसे पहले मैं बता दूं यहाँ पर जो हम बात करने वाले हैं वो हम बात करने वाले हैं Chancellor Portal यानी कि Jharkhand universities dot N I C dot in के बारे में। सबसे पहले एक चीज़ मैं और बता देता हूँ, अगर आप ट्वेल्थ पास कर चुके हैं कोई भी बोर्ड से, या फिर आप झारखंड के कैंडिडेट हैं या फिर झारखंड के बाहर के कैंडिडेट हैं, अगर आप झारखंड में ट्वेल्थ के बाद आप कोई भी बैचलर डिग्री में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप सभी को यहाँ पर बता दें Chancellor Portal के बारे जान लेना चाहिए, ताकि क्योंकि यहाँ पर कोई भी कॉलेज में आप एडमिशन लेंगे आपको सबसे पहले Chancellor Portal पर ही आकर अपना रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा, उसके बाद ही आपका यहाँ पर एडमिशन होगा। तो सबसे पहले यहाँ पर मैनली इस वीडियो का बहुत सारे लोग वेट कर रहे थे, इसके लिए मैंने यहाँ पर थोड़ा टाइम का दिक्कत था इसलिए नहीं बना पाया था, इसके लिए सॉरी। आपको यहाँ पर स्टेप वाइज स्टेप प्रोसेस बताएंगे कि कैसे आप यहाँ Chancellor Portal पे अपना रजिस्ट्रेशन करेंगे और अपना फ़ी को पे करेंगे ताकि आपका जो कंसर्न कॉलेज है वहाँ पे आप एडमिशन ले पाएँ पूरी अच्छे तरीक़ा से, ठीक है। तो मैनुअली हम बात करेंगे इस वीडियो में, जो हम बात करेंगे बैचलर डिग्री के लिए, उसमें bachelor of arts, bachelor of science और बैचलर ऑफ कॉमर्स के लिए यहाँ पर हम अप्लाई करके आपको दिखलाएंगे पूरी तरह से कैसे आप अप्लाई करेंगे एक अच्छे तरीका से फिलअप करके, ठीक है। तो सबसे पहले इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे आना पड़ेगा जिसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, या तो फिर जैसे मैं स्टेप बता रहा हूँ वैसे भी आप यहाँ पर आ सकते हैं। Chancellor Portal के ऑफिशियल वेबसाइट पर आने के लिए सबसे पहले आपको कोई भी वेब ब्राउज़र का यूज़ करना पड़ेगा, जैसे कि मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ गूगल क्रोम का, ठीक है। आप इसकी जगह मोजिला फायरफॉक्स या फिर इंटरनेट एक्सप्लोरर का भी यूज़ कर सकते हैं, आपको जो सुविधा हो वो भी कर सकते हैं, क्लियर है। तो यहाँ पर आप सिंपली सर्च करेंगे झारखंड डॉट यू, यहाँ पर सॉरी ऐसे मत सर्च करिएगा, आप Chancellor Portal सिर्फ सर्च करिएगा, ठीक है, Chancellor Portal, ओके। आपको सिर्फ यहाँ पर Chancellor Portal सर्च करना है। जैसे ही आप Chancellor Portal सर्च करेंगे सबसे पहले यहाँ पर जो आएगा फर्स्ट पेज, आपको यहाँ पर इसी वेबसाइट के लिंक पे क्लिक करना है। देखिए यहाँ पर दिख रहा है Jharkhand universities dot N I C dot in, ठीक है। तो सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद अगर मोबाइल फ़ोन से खोल रहे हैं तो यहाँ पर आपको डेस्कटॉप साइट कर लेना है ताकि व्यूज़ अच्छा हो जाए। यहाँ पर बोल रहा है कि अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो कंप्यूटर लैपटॉप का प्रयोग करें ताकि अच्छे से अप्लाई कर पाए, पर कोई इशू नहीं, आपके पास मोबाइल फ़ोन है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, क्लियर है। यहाँ पर मैं पूरी डिटेल में आपको बता रहा हूँ। यहाँ पर देखिए ऑफिशियल वेबसाइट का पेज खुलकर आ चुका है, यहाँ पर Chancellor Portal लिखा हुआ आ रहा है, क्लियर है। उसके पहले बता दूं यहाँ पर कौन-कौन सारे यूनिवर्सिटी हैं और उससे एफिलिएटेड कॉलेज है जो कि आप यहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं। तो इसके लिए आपको यहाँ पर सिंपली यूनिवर्सिटी पे क्लिक करना पड़ेगा। चलिए हम यूनिवर्सिटीज़ पे क्लिक कर देते हैं। यहाँ पर जितने सारे यूनिवर्सिटीज़ हैं झारखंड में उन सभी का लगभग यूनिवर्सिटी का एडमिशन कोई भी एफिलिएटेड कॉलेज में Chancellor Portal के माध्यम से होता है, क्लियर है। अब क्या हुआ है Chancellor Portal, उससे पहले मैं आपको बता दूँ, Chancellor Portal एक तरह का यहाँ पर स्टूडेंट का रजिस्ट्रेशन लिया जाता है, मेरिट आपके मार्क्स के हिसाब से प्रिपेयर किया जाता है, उसके बाद आपके कंसर्न कॉलेज जो भी कॉलेज में आप अप्लाई करेंगे वहां पर आपका एडमिशन हो पाता है, ठीक है। तो टोटल यहाँ यूनिवर्सिटीज कौन-कौन से पहले वो बता देते हैं और वहाँ के एफिलिएटेड कॉलेजेस को देखने के लिए आप यहाँ पर तो यहाँ पर कैसे देखेंगे वो भी हम बात करेंगे। तो सबसे पहले विनोद बिहारी महतो कोयलांचल यूनिवर्सिटी धनबाद, ठीक है। दूसरे नंबर पे है डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी यूनिवर्सिटी रांची। तीसरे नंबर पे हमारा जमशेदपुर वुमेन्स यूनिवर्सिटी। नेक्स्ट है हमारा झारखंड शक्ति, झारखंड रक्षा शक्ति J R S U university Ranchi, Kolhan university Chaibasa, ठीक है। नेक्स्ट हमारा नीलांबर पीताम्बर यूनिवर्सिटी पलामू, उसके बाद है रांची यूनिवर्सिटी रांची। नेक्स्ट हमारा जो है सिद्धू कान्हू यूनिवर्सिटी दुमका, क्लियर है। उसके बाद हमारा जो विनोबा भावे यूनिवर्सिटी हजारीबाग। इस तरह देखें तो यहाँ पर टोटल आठ यूनिवर्सिटीज़ हो जाते हैं जहाँ की आप कोई भी कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं। क्लियर है, ये आपको बात पता रहना चाहिए। आप देखिए कि यहाँ पर ये यूनिवर्सिटीज़ है, यूनिवर्सिटी से जो कॉलेज का रिलेशन होता है वो या तो एफिलिएटेड होगा या कंस्टिट्यूएंट होगा। कंस्टिट्यूएंट कॉलेज वैसे होते हैं जो फुल्ली गवर्नमेंट होते हैं, एफिलिएटेड कॉलेज वैसे कॉलेज होते हैं जो कि प्राइवेट कॉलेज होते हैं या फिर बोल सकते हैं ऑटोनॉमस कॉलेज हो सकते हैं। क्लियर है। तो यहाँ पर सी कॉलेज पे लिस्ट में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो जो कॉलेज है इससे एफिलिएटेड वो सारे कॉलेज का लिस्ट खुलकर आ जाएगा। ठीक है, आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं कोई भी कॉलेज का लिस्ट। यहाँ पर डॉक्टर श्यामा प्रसाद का university as well as college सिर्फ एक ही है, इसीलिए यहाँ पर सिर्फ एक ही आ रहा है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। क्लियर है। दूसरी हम यहाँ पर बात कर लेते हैं, चलिए यहाँ पर कोल्हन यूनिवर्सिटी चाईबासा का, तो इससे रजिस्टर्ड कितने सारे यूनिवर्सिटी कॉलेज हैं आप देख सकते हैं, कोई भी कॉलेज का यहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं। तो सबसे पहले आपको जो भी कॉलेज में अप्लाई करेंगे आपको ये पता होना चाहिए कि वो कॉलेज कौन से यूनिवर्सिटीज़ में आता है। इसको चेक करने के लिए सिंपली आप यहाँ पर यूनिवर्सिटी पे आएंगे और यहाँ पर यूनिवर्सिटीज़ के सभी पे कॉलम पे यहाँ पर सी कॉलेज का ऑप्शन बनाया हुआ है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए फिर हम यहाँ पर होम पे चलते हैं। क्लियर है, होम पर फिर आ गए। यहाँ पर आपको आप अप्लाई कैसे करेंगे वो मैं आपको बताऊंगा। क्लियर है, अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको थोड़ा सा नीचे करना पड़ेगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा यूज़र नेम और ईमेल आईडी। क्लियर है, यूज़र नेम और ईमेल आईडी, यानी कि जो भी ईमेल आईडी डालेंगे वो आपका एक्टिव रहना चाहिए ताकि उसमें ओटीपी और कंफर्मेशन आपको वहाँ पर जाए। उसके बाद यहाँ पर पासवर्ड इंटर करना है। अभी आपके पास लॉगिन सेक्शन का कोई भी डिटेल नहीं होगा क्योंकि आप न्यू कैंडिडेट है। क्लियर है, तो अगर आप न्यू है तो सबसे पहले आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे वो आपको बता दें। यहाँ पर देख सकते हैं आपके पास ऑप्शन है do not have any account, दिख रहा है do not have any account, ये आपको यहाँ पर सिंपली इस कॉलम पे क्लिक कर देना है। तो चलिए हम यहाँ पर क्लिक करते हैं। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर इनका पेज जो है वो ओपन होकर आ जाएगा। आप यहाँ पर सबसे पहले बता दूँ यहाँ पर कुछ स्टेप्स है जैसे कि आपका यहाँ पर जो एडमिशन होगा या फिर आप रजिस्ट्रेशन करेंगे, कुछ स्टेप में यहाँ पे आपको क्लियर करना पड़ेगा, तभी आप यहाँ पर कंप्लीट जो है अपना एडमिशन ले पाएंगे। क्लियर है, तो क्या स्टेप्स है वो आपको मैं पहले बता देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर आपको मैं बताता हूँ फर्स्ट में, ठीक है। सबसे पहले साइन अप या लॉगिन करना है आपको, उसके बाद इंस्ट्रक्शन को पढ़ना है, थर्ड में आपको पर्सनल सेक्शन को कंप्लीट करना है, उसके बाद यहाँ पर फोर्थ में एड्रेस सेक्शन को फिलअप करना है, फिफ्थ में आपको एकेडमिक सेशन को भरना है। क्लियर है, उसके बाद सिक्स में आपका कॉलेज और कोर्स, जो भी कॉलेज में आप एडमिशन लेंगे, उसके बाद सेवन्थ में पेमेंट करके आपको कंप्लीट कर देना है। क्लियर है, ये यहाँ पर बाइक पाई ग्राफ बनाया, आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर देखिए साइन अप, आपको बता दें सबसे पहले जो स्टेप है आपका क्या है वो आप देख सकते हैं। सबसे पहले जो स्टेप है वो आपका है साइन अप और लॉगिन का। तो लॉगिन तो हम कर नहीं सकते, पहले हमको साइन अप करना पड़ेगा क्योंकि हम न्यू यूज़र हैं। यहाँ पर अपना नाम भरेंगे जैसे कि आपका टेंथ के मार्कशीट में होगा, सही सही भरिएगा क्योंकि बाद में आपको करेक्शन कराने की ज़रूरत ना पड़े ताकि आपको दिक्कत ना हो, ठीक है। तो यहाँ पर फर्स्ट में आपको नाम आपका पूछा गया है, जो आपका ईमेल आईडी, अगर आपका ईमेल आईडी नहीं है तो प्लीज़ आप बनाइए ईमेल आईडी या फिर पेरेंट का ईमेल आईडी दे सकते हैं अगर आप एक्सेस कर सकते हैं तो, ठीक है। उसके बाद मोबाइल नंबर जो चालू हो वही आपको देना है। अब यहाँ पर पासवर्ड, पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड मांग रहा है, तो यहाँ पर बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं कि यहाँ पर कौन सा पासवर्ड देना है। तो मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर लॉगिन करने के लिए आपको पासवर्ड बनाना पड़ेगा। मान लीजिए आपका नाम सौरभ है, ठीक है, तो आप ऐसे बना सकते हैं at the rate S capital O U R A V, ठीक है, आपका ईयर ऑफ बर्थ 2001 है, तो आप ऐसे बना सकते हैं, ठीक है। आपका नाम मान लीजिए नीतू है एग्जाम्पल के लिए, तो आप at the rate N capital, ठीक है, I T U one two three, किसी भी तरह से पासवर्ड बना सकते हैं। एक बार यही पासवर्ड को यहाँ एंटर करना है, फिर यही पासवर्ड को यहाँ एंटर करना है, क्लियर है। उसके बाद यहाँ पर सिंपली ये कैप्चा जो आपको दिख रहा है वो यहाँ पर फिलअप करना है। उसके बाद सिंपली साइन अप पे क्लिक कर देना है, क्लियर है। हम यहाँ पर साइन अप अपना कर चुके हैं, तो यहाँ पर हम सिंपली जो करके हम लॉग इन करेंगे, ठीक है। आप यहाँ पर साइन अप करके उसके बाद आपको वहाँ पर बोलेगा सक्सेसफुल रजिस्ट्रेशन हो चुका, तो यहाँ पर already registered please log in here पे क्लिक करेंगे, क्लियर है। या तो फिर जैसे ही वहाँ पर जाएंगे तो डायरेक्टली आपको यहाँ पर देखिए, आपको अगर साइन अप कर चुके हैं तो यहाँ पर सिंपली ईमेल आईडी और पासवर्ड को एंटर करके ये कैप्चा को यहाँ पर फिल करेंगे। उसके बाद यहाँ पर लॉगिन पे क्लिक करके आगे बढ़ जाएंगे। तो चलिए हम यहाँ पर अपना डिटेल को डालकर लॉगिन करते हैं। मैंने अभी यहाँ पर सभी डिटेल को फिल कर चुका हूँ, तो सिंपली हम यहाँ पर लॉगिन हेयर पे क्लिक करेंगे। जैसे हम यहाँ पर लॉगिन हेयर पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर दिख रहा होगा इनका नाम, ठीक है। उसके बाद जो ईमेल आईडी डाले थे वो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा। उसके बाद आपको यहाँ पर भी इनका नेम जो है, जो आप नाम लिखकर डाले थे वो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, क्लियर है। फिर से मैं यहाँ पर डेस्कटॉप साइट पे है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। यहाँ पर आपको देखिए क्या क्या डैशबोर्ड, क्या क्या ऑप्शन मिलता है यहाँ पर, dashboard, admission form, view application, payment, change request और सेटिंग। अभी सबके लिए मैं बात नहीं करूँगा क्योंकि वीडियो यहाँ पर काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो सिंपली यहाँ पर डैशबोर्ड पे क्लिक करेंगे। डैशबोर्ड पर जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको देखिए क्या क्या ऑप्शन मिल रहा है, ठीक है। फिल एडमिशन फॉर्म, उसके बाद यहाँ पर है पेमेंट हिस्ट्री, ठीक है। तो अभी हम यहाँ पर जो है एडमिशन फॉर्म फिलअप करना है, तो फिल एडमिशन फॉर्म पे क्लिक करेंगे। एडमिशन फॉर्म पे जैसे हम यहाँ पर क्लिक किए तो यहाँ पर देखिए आपके पास क्या क्या ऑप्शन आ रहा है। सबसे पहले है पर्सनल इन्फॉर्मेशन, ठीक है। आपको बताए थे लॉगिन और साइन अप करने के बाद पर्सनल इन्फॉर्मेशन फिलअप करना पड़ता है, जैसे कि आपका पूरा father name, father name, date of birth और ये सारे सब डिटेल, एड्रेस वेड्रेस जितने भी है वो सारे क्या क्या है वो सारे आपको बाद में दिखाएंगे। उसके बाद सेकंड में आपको यहाँ पर जो फिलअप करना है वो आपका है एकेडमिक इन्फॉर्मेशन। एकेडमिक यानी कि आप लास्ट ईयर कौन सी पढ़ाई की है और कितने मार्क्स के साथ आप वहाँ पर पास हुए हैं, या फिर पूरे डिटेल को एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट जो है अप्लाई फॉर डिसिप्लिन, सॉरी अब यहाँ पर जो आपका है वो अप्लाइंग फॉर डिसिप्लिन, कौन से डिसिप्लिन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, कौन से कॉलेजेस में। उसके बाद लास्ट आपका पेमेंट सेक्शन, क्लियर है। लास्ट में जो आपका है वो आपका है पेमेंट सेक्शन, पेमेंट कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद ये पूरी तरह से आपका प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। उसके पहले यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है कि किस तरह का फ़ोटो चाहिए, वो आप यहाँ पर देख लीजिएगा तभी आगे बढ़िएगा, ठीक है। उसके बाद जैसे यहाँ पर नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा click by this button, sorry यहाँ पर देखिए ऑप्शन दिख रहा होगा click by this button to button you are agreed to the term and condition as stated above, यानी कि आप यहाँ पर जो सारे डॉक आपका ये दिया हुआ टर्म एंड कंडीशन आप इसको पढ़ लिए अच्छे तरीक़ा से, और नहीं भी पढ़े तो कोई बात नहीं, आपको सिंपली यहाँ पर इस ऑप्शन पे क्लिक करके आगे बढ़ना है। क्लियर है। तो चलिए यहाँ पर क्लिक करते हैं। जैसे ही यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर देखिए क्या ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल रहा है select your course in which you want to apply. यहाँ पर कोर्स सेलेक्ट कीजिए कि कौन से कोर्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। तो सिंपली यहाँ पर सेलेक्ट कोर्स पे क्लिक करेंगे, आपके पास यहाँ पर दो ऑप्शन मिलेगा। कौन कौन सारे ऑप्शन तो बता दें। फर्स्ट आपका जो है under graduate UG bachelor degree, तो बता दें जो भी कैंडिडेट यहाँ पर ट्वेल्थ के बाद ट्वेल्थ के बाद एडमिशन लेना चाहते हैं वो सारे लोग अंडर ग्रेजुएट यहाँ पर चूज़ करेंगे। यानी कि आपको बता दें, इससे पहले अगर आपको नहीं पता था तो मैं बता दें यूजी का मतलब होता है बैचलर डिग्री, ठीक है। बैचलर डिग्री यूजी का, अंडर ग्रेजुएट का मतलब होता है बैचलर डिग्री, और पीजी का मतलब होता है मास्टर डिग्री। तो मास्टर डिग्री आपका ग्रेजुएशन के बाद होता है। अगर आप ट्वेल्थ किए तो यहाँ पर अंडर ग्रेजुएट सेलेक्ट करेंगे। तो सिंपली यहाँ पर हम बैचलर डिग्री को सेलेक्ट करेंगे। अगर हम पीजी के लिए अप्लाई करेंगे तो यहाँ पर मास्टर डिग्री पर सेलेक्ट करके आगे बढ़ेंगे। तो सिंपली यहाँ पर बैचलर डिग्री को हम चूज़ करते हैं। जैसे ही चूज़ करेंगे यहाँ पर एक ऑप्शन है सबमिट का, हम सिंपली यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम यहाँ पर सबमिट पे क्लिक किए, आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो है डेटा सेव सक्सेसफुली दिखा दिया कि जो भी हम डेटा सबमिट किए थे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखिए आपको हम एक चीज़ बता देते हैं, यहाँ पर क्या-क्या आपको फिल करना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो आप देख लीजिए, ठीक है। यहाँ पर पूरा please select any if you are orphan, ठीक है, कृपया चुने यदि आप अनाथ हैं, अगर आपके माता-पिता नहीं है तो प्लीज़ आप यहाँ पर इसको चूज़ करेंगे। जैसे ही आप यहाँ पर चूज़ करेंगे तो देखिए आपका यहाँ पर फादर नेम मदर नेम नहीं आएगा, सिर्फ गार्जियन का नेम आएगा, क्लियर है। और यहाँ पर जैसे हम अनटिक करेंगे तो यहाँ पर फादर नेम मदर नेम आएगा, वैसे सबके होते हैं, अच्छी बात है। यहाँ पर देखिए क्या है, फर्स्ट में आपका फुल नेम ऑफ स्टूडेंट यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है, छात्र का पूरा नाम हिंदी में, ठीक है। आपको बता दें हिंदी में यहाँ पर लिखेंगे और हिंदी में लिखेंगे, इसमें आप यहाँ पर अपना अच्छा से तरीका से देख लीजिएगा, स्पेलिंग करेक्शन करने की बाद में ज़रूरत ना पड़े, एक बार ध्यान से देखकर ही सबमिट करेंगे। उसके बाद है आपका फादर नेम, ठीक है, आपका फादर नेम। उसके बाद यहाँ पर आपका जो है वो है पिताजी का नाम, पिता का नाम हिंदी में, आपका पिता का नाम जो है वो हिंदी में। उसके बाद मदर नेम इंग्लिश में लिखना है। उसके बाद माता का नाम हिंदी में, यहाँ पर हिंदी से टाइप करना है, क्लियर है।
डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट, यहाँ पे आपको आपको बता दें आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको जेंडर चूज़ करना है। क्लियर है, यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर अपना जेंडर जो है वो चूज़ करना है। नेक्स्ट उसके बाद ब्लड ग्रुप, जो भी आपका ब्लड ग्रुप है, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं क्या क्या ऑप्शन आ रहा है, A positive, A negative, B positive, B negative, A B positive. ठीक है, तो अपने अनुसार जो भी होगा आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो मैरिटल स्टेट, आपका शादी हुआ है या नहीं हुआ है, देखिए यहाँ पर क्या क्या ऑप्शन है मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। Unmarried, married, divorce, widows, separated. ठीक है, जो भी आपका होगा, वैसे सबका अनमैरिड होता है और अगर शादी हो गया तो मैरिड होगा। क्लियर है, आप इसको चूज़ करके आगे बढ़ेंगे। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट आपको बता दें जो है रिलीजियस, आप कौन से रिलीजियस से आते हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई या फिर जो भी रिलीजियस से आप आते हैं यहाँ पर चूज़ करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आईडी कार्ड, क्लियर है, आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा आईडी कार्ड का, यहाँ पर आपको आईडी कार्ड चूज़ करना है। जैसे कि आईडी कार्ड में आप क्या क्या चूज़ कर सकते हैं, voter ID, PAN card, driving licence, bank passbook. ठीक है, यहाँ पर ये सारे ऑप्शंस हैं, आप यहाँ पर में से किसी एक को चूज़ कर सकते हैं और एक यहाँ पर कॉलेज आईडी या अदर। ठीक है, आप देख लीजिए कोई भी आईडी यहाँ चूज़ कर सकते हैं अपने अनुसार, जो भी, जैसे मान लीजिए कॉलेज आईडी हम यहाँ पर चूज़ करते हैं तो हमको यहाँ पर देगा ID name, name ID name from selected ID type, जो भी आप आईडी यहाँ पर सेलेक्ट किए उनका यहाँ पर डिटेल भरिए। जैसे आईडी नेम, कॉलेज आईडी में आपका आइडेंटिटी कार्ड होगा या फिर रोल नंबर होगा, आप उसको यहाँ पर एंटर करके आगे बढ़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आइडेंटिटी, आइडेंटिफिकेशन मार्क्स, अगर आपका कहीं भी मोल है, तिल है या फिर कटा छटा है, उसको यहाँ पर एंटर करना है, आप यहाँ पर एंटर कर दीजिएगा। यहाँ पर रेड टिक मार्क है उस सभी को भरना है, ये बात ध्यान रखिएगा। रेड टिक मार्क को छोड़कर आगे जाएंगे तो ये नहीं होगा। क्लियर है, आप देख लीजिए सबमिट नहीं होगा। रेड टिक मार्क वाले बहुत ज़रूरी है, आप इसको आपको टिक करना ही पड़ेगा या उसका क्वेश्चन का आंसर देना ही पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन है आपके पास नेशनलिटी, तो यहाँ पर इंडियन सेलेक्टेड है, कोई दिक्कत नहीं। You are N R I, India से बाहर के आप बिलोंग करते हैं तो यहाँ पर एन आर आई में एस या खुद से यहाँ पर नो है, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। उसके बाद यहाँ पर रिजर्वेशन डिटेल फॉर सिलेक्शन, ठीक है, आपको बता दें सेक्शन यहाँ सॉरी यहाँ पर रिजर्वेशन के लिए, रिजर्वेशन से आपको सीट मिलता है एस टी एस सी लोग को, गर्ल्स कैंडिडेट को। यहाँ पर ये सारे रिजर्वेशन आप यहाँ पर लगा सकते हैं वेटेज, ताकि आपको सीट मिल सके अगर आप बिलोंग्स करते तो। आपको बता दें सबसे पहले यहाँ पर do you do you have a domicile of Jharkhand, यहाँ पर पूछ रहा है कि आप झारखंड के स्थायी निवासी हैं, तो यहाँ पर येस और नो क्लिक करके आगे बढ़ेंगे। अगर है तो फिर येस और नहीं है तो फिर नो। उसके बाद नेक्स्ट आप यहाँ पर अपना कास्ट सेलेक्ट करेंगे, जो भी कास्ट कैटेगरी होगा, जैसे कि यहाँ पर क्या क्या ऑप्शन है मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ। General, S T, S C, B C one, B C two, अपने अनुसार जो भी कास्ट से आप बिलोंग कर रहे हैं आप सिंपली यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर है आपके पास क्या, आप लोग इस अंडर बी पी एल कैटेगरी, अगर आप B P L card, B P L, B P L category के अंदर आते हैं या फिर आपके घर में बी पी एल कार्ड है और आपका नाम अगर उस स्टूडेंट का नाम उस बीपीएल कार्ड में है तो यहाँ पर ये भी आप रिजर्वेशन ले सकते हैं। जैसे ही यहाँ पर येस करेंगे, आपको बता दें येस करेंगे तो यहाँ पर आपको बीपीएल नंबर डालने का ऑप्शन मिलेगा, आपको बीपीएल नंबर डालना पड़ेगा और अगर नहीं है तो फिर आप नो करके आगे बढ़ सकते हैं।
उसके बाद नेक्स्ट आपके पास डिफ-, डिफरेंटली एबल्ड कैटेगरी, यानी कि आप पीएच कैंडिडेट हैं, अगर हैं तो येस करेंगे, नहीं है तो नो करके आगे बढ़ेंगे। आपके पास यहाँ पर नेक्स्ट पूछ रहा है इस क-, कश्मीर माइग्रेटेड है, आपका क्या कश्मीर से माइग्रेट, माइग्रेटेड हुए हैं कभी, तो यहाँ पर येस और नो करेंगे, हुए हैं तो येस, नहीं तो सब कोई नो करेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास यहाँ पर है are you N C C cadet, अगर हैं तो येस करेंगे। Are you N S S volunteer अगर हैं, वॉलंटियर हैं तो येस करेंगे। एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटी आपके पास है तो येस और नो, अगर आपको नहीं पता है तो नो करके आगे बढ़िएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट हमारा are you a dependent of ex serviceman, मान लीजिए पूछ रहा है कि आप इंडिपेंडेंट है कोई एक्स सर्विसमैन पे, तो येस और नो करेंगे। रेंज रोवर से आप बिलोंग करते हैं तो येस और नो करेंगे। उसके बाद यहाँ पर पूछ रहा है do you ward of the teacher non teaching staff of the university और कॉलेज, यहाँ पर पूछा जा रहा है कि आपके माता पिता आ, आप जो हैं आपके क्या गार्जियन कोई काम करते हैं कॉलेज में या यूनिवर्सिटीज़ में, तो यहाँ पर येस और नो करेंगे अपने अनुसार। उसके बाद यहाँ पर जो हमारा नेक्स्ट है वो परमानेंट एड्रेस सेक्शन है, ठीक है। यहाँ पर परमानेंट एड्रेस सेक्शन है, हम यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर अपना एट पोस्ट पुलिस स्टेशन ये सारे जो हमें भरेंगे, ठीक है। यहाँ पर आप विलेज का नाम, पोस्ट ऑफिस और पुलिस स्टेशन का नाम देख यहाँ पर फिलअप करेंगे, सारे बड़े अक्षर में होना चाहिए। उसके बाद सिटी नेम, जो भी आपका सिटी नेम होगा वो आप फिलअप करिएगा। यहाँ बाय डिफ़ॉल्ट रांची आपका आ जाएगा, ठीक है। आपको इसको यहाँ पर हटाकर दूसरी सिटी का नाम लिख देना है। उसके बाद जो भी आपका सिटी होगा या फिर मतलब कि डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आपका स्टेट नेम, स्टेट कौन सा स्टेट के हैं आप वो। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट नेम यहाँ पर सेलेक्ट करना है। उसके बाद पिन कोड जो आपका है वो यहाँ पर फिलअप करना है। अगर आपका जो है प्रेजेंट एड्रेस, मतलब कि आपका ये जो है आपका permanent address present address same है तो फिर यहाँ पर सेम एज करेंगे, या तो फिर अलग है तो यहाँ पर फिलअप करेंगे। जैसे यहाँ पर फिलअप करेंगे उसके बाद यहाँ पर बता दें आपको, यहाँ पर अपलोड डॉक्यूमेंट सेक्शन, यहाँ पर आपको जो है फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करना है जो कि आपके कंफर्मेशन के लिए मांगा गया, ठीक है। आपको बता दें ये जो आपका फॉर्मेट होगा वो जेपीईजी या पीएनजी फॉर्मेट का हो सकता है। फाइल साइज जो है वो 10 से 100 के बी के बीच होना चाहिए। आपको बता दें फिर से, आपका जो फोटो और सिग्नेचर होगा वो 10 से 100 के बी के बीच का होना चाहिए। 10 के बी से कम 9 के बी का नहीं चलेगा। उसके बाद 100 के बी यानी कि 100 के बी से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। तो आप इसको रिसाइज करके यहाँ पर ब्राउज़ पे क्लिक करेंगे और ये ब्राउज़ हो जाएगा। और फिर यहाँ पर साइन में भी ब्राउज़ हो जाएगा। उसके बाद सेलेक्ट करने के बाद सेव पर्सनल इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करके आगे बढ़ेंगे। तो चलिए हम यहाँ पर अपने डेटा को फिलअप करते हैं और फिर देखते हैं। जैसे कि आपको मैं दिखाया, सारे पर्सनल डिटेल को आप अपने अनुसार भरिएगा, सही सही करेक्ट होना चाहिए कि बाद में आपको कोई दिक्कत ना हो। मैं अपने सारे डिटेल को यहाँ पर फिलअप कर चुका हूँ, तो सिंपली यहाँ पर सेव पर्सनल इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करेंगे, ठीक है। सेव पर्सनल इन्फॉर्मेशन पे जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर ये डेटा जो है वो सेव हो जाएगा। देखिए यहाँ पर सेव हो गया और यहाँ पर एक ऑप्शन आपको दिख रहा होगा सक्सेस डेटा सक्सेसफुली सेव्ड, ठीक है, यानी कि डेटा जो है आपका सेव कर दिया गया। अगर उसके बावजूद भी आपको कोई गलती है तो सिंपली आप यहाँ पर ये ऑप्शन पे क्लिक करके click here to edit personal information पे कर सकते हैं, फिर से एडिट हो जाएगा। अभी मेरा यहाँ पर सारा चीज़ सही है तो सिंपली यहाँ पर देखिए ये जो डेटा है यहाँ पर मैंने सेव किया तो पर्सनल इन्फॉर्मेशन ग्रीन हो गया। अभी हमको ये वाला ऑप्शन भरना है, ठीक है। तो अभी यहाँ पर देखिए एकेडमिक इन्फॉर्मेशन यहाँ पर हमको देना है, क्लियर है, एकेडमिक इन्फॉर्मेशन। उसके साथ साथ यहाँ पर हमारा जो एप्लीकेशन नंबर है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इसको नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। ये एप्लीकेशन नंबर भी हमको यहाँ पर मिल गया U G twenty one twenty four zero six one eight five four, ठीक है, ये एप्लीकेशन नंबर मिल गया। तो सिंपली अब यहाँ पे हमको एकेडमिक डिटेल फिलअप करना है। एकेडमिक इन्फॉर्मेशन आपका जो प्रीवियस स्टडी होगा, जैसे कि आप यहाँ पर बता दें ट्वेल्थ पास किए हैं तो उन सभी के लिए यहाँ पर है। अगर आप पॉलिटेक्निक पास करके आए हैं, डिप्लोमा, तो वो लोग भी यहाँ पर अपना डिटेल को भरेंगे। क्या क्या है यहाँ पर देखिए, जल्दी जल्दी मैं बता रहा हूँ, वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है, ठीक है। एकेडमिक इन्फॉर्मेशन सेक्शन है यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर देखिए फर्स्ट में आपको ऑप्शन है last last past exam, last में जो आप कौन से EXAM पास किए, ठीक है। तो आपको बता दें ग्रेजुएशन के लिए आपको यहाँ पर जो है ट्वेल्थ होना चाहिए। अगर आप ट्वेल्थ किए तो यहाँ पर twelfth intermediate ten plus two system equivalent को सेलेक्ट करेंगे। यदि आप वोकेशनल या पॉलिटेक्निक कोर्स करके आए हैं जो कि इक्विवेलेंट होता है ट्वेल्थ का, तो आप यहाँ पर पॉलिटेक्निक सेलेक्ट करेंगे। हम यहाँ पर ट्वेल्थ सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर स्ट्रीम नेम पूछ रहा है, ठीक है। स्ट्रीम नेम आपको यहाँ पर पूछा जा रहा है। स्ट्रीम नेम में क्या क्या ऑप्शन है वो आप देख लीजिए। स्ट्रीम नेम में अगर आप आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस किसी भी से पास हुए तो यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर जैसे कि मैं साइंस से यहाँ पर पास आउट हूँ, यहाँ पर साइंस सेलेक्ट करूँगा। उसके बाद यहाँ पर कोर्स मीडियम, आपका कोर्स का कौन सा मीडियम है, हिंदी इंग्लिश, वो सेलेक्ट करेंगे। ईयर ऑफ पासिंग, कौन से ईयर में आप पास हुए हैं। उसके बाद यहाँ पर कोर्स टाइप, आपका कोर्स टाइप वो कैसा है, ठीक है। आपको बता दें यहाँ पर जो है क्या क्या ऑप्शन है। रेगुलर है जो कि रेगुलर पास किए दो साल में ट्वेल्थ, एक्स रेगुलर यानी कि किसी भी तरह का प्रॉब्लम है वो एक्स कैंडिडेट है तो एक्स करेंगे, प्राइवेट है तो प्राइवेट, कॉरस्पॉन्डेंट या डिस्टेंस है तो वो, या कंपार्टमेंटल या सप्लीमेंट दिए तो आप इसको सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं सिंपली रेगुलर सेलेक्ट करूँगा। उसके बाद यहाँ पर डिवीज़न पूछ रहा है, ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको सही सही टिक करिएगा अपना मार्क्स को कैलकुलेट करके, ठीक है। यहाँ पर देखिए क्या है, अगर आपका 75 से 100% रिजल्ट है तो फिर आप डिस्टिंक्शन को सेलेक्ट करेंगे। आपका अगर यहाँ पर बता दें अगर आपका 60% से 74% के बीच आपका रिजल्ट है तो फिर फर्स्ट डिवीजन सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद अगर बता दें आपका रिजल्ट जो है 75 से 59% के बीच है तो फिर आप यहाँ पर सेकंड डिवीजन सेलेक्ट करेंगे। और यहाँ पर थर्ड डिवीजन वैसे कैंडिडेट सेलेक्ट करेंगे जिनका 45 से कम है, ठीक है। आपको बता दें मिनिमम 45% सेकंड डिवीजन होता है। अगर 45% से कम है, मान लीजिए आपका 42% है, फोर्टी थ्री परसेंट है। तो इन सभी कैंडिडेट जो यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे वो थर्ड डिवीज़न। तो यहाँ पर मैं फर्स्ट डिवीज़न सेलेक्ट करूँगा। उसके बाद यहाँ पर परसेंटेज ऑफ मार्क्स, आपका कितना परसेंट है, ठीक है। तो मान लीजिए किसी का यहाँ पर मान लीजिए कि आपका सेवेंटी परसेंट है, सिक्सटी फोर परसेंट है, सिक्सटी एट परसेंट है, जो भी आपका परसेंटेज होगा ओनली यहाँ पर नंबर लिखिएगा, परसेंटेज ऑटोमेटिक यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर बोर्ड सेलेक्ट करना है, कौन से बोर्ड से पास आउट है। तो यहाँ से बहुत सारा बोर्ड है, यहाँ सी बी एस ई से अगर पास हुए हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं, बिहार बोर्ड है, जो भी बोर्ड है, जो भी बोर्ड है, ठीक है। आप यहाँ पर देखिए सी बी एस ई का भी ऑप्शन दिया हुआ है, central board of secondary education. इस तरह से झारखंड एकेडमिक काउंसिल रांची का भी दिया होगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं झारखंड एकेडमिक काउंसिल आपको दिख रहा होगा, सॉरी दिखाता हूँ मैं, ये जो है पैरामेडिकल के लिए है। यहाँ पर देखिए झारखंड एकेडमिक काउंसिल है ना, झारखंड एकेडमिक काउंसिल, ओके, ये आपका ओपन बोर्ड है, सॉरी ये आप सेलेक्ट करिएगा झारखंड एकेडमिक काउंसिल, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पर सारे बोर्ड है, इंडिया में जितने भी बोर्ड चलते हैं वो सारे बोर्ड है टेन प्लस टू के लिए, क्लियर है, या फिर पॉलिटेक्निक वाले। तो झारखंड एकेडमिक काउंसिल यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। जो आपका कॉलेज नेम होगा वो एंटर करेंगे। यहाँ पर कॉलेज का स्टेट, आपका कॉलेज कहाँ पर स्थित है, मान लीजिए झारखंड में तो झारखंड, और कौन से डिस्ट्रिक्ट में वो यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, क्लियर है। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है ये इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है, यहाँ पर मार्क्स का एंट्री करना है, इसी के हिसाब से आपका मेरिट को प्रिपेयर किया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए subject wise mark scheme entry section है, ठीक है, सब्जेक्ट वाइज, ठीक है। आपका मान लीजिए इंग्लिश है तो इंग्लिश का यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, बायो है, उसके बाद जो भी कंप्यूटर साइंस है या फिर मैथमेटिक्स, जो भी आपका सब्जेक्ट है मार्कशीट के हिसाब से यहाँ पर देख लीजिएगा, और उस सब्जेक्ट में कितना नंबर है, थ्योरी प्रैक्टिकल दोनों मिलाकर वही होता है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं यहाँ परसेंटेज में पूछा गया तो आपको कोई डरने की बात नहीं। मान लीजिए आपका हंड्रेड नंबर का टोटल है, ठीक है, अगर आपका उसमें आता है एट्टी फाइव तो फिर आपका वाजिब सी बात है एट्टी फाइव परसेंट होगा, क्लियर है। तो यहाँ पर अपना नंबर को सिर्फ फिलअप करिएगा, परसेंटेज से कोई मतलब नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे देखिए यहाँ पर कौन कौन सारे सब्जेक्ट है, बहुत सारे सब्जेक्ट है। जैसे कि मान लीजिए फर्स्ट में मैं यहाँ पर इंग्लिश सेलेक्ट करूँगा, आप यहाँ पर अपने अनुसार सर्च करके यहाँ पर सब्जेक्ट को चूज़ करेंगे, यहाँ पर इंग्लिश सेलेक्ट कर लूँगा और मेरा जो इंग्लिश में नंबर है वो यहाँ पर हम इंटर कर देंगे। जैसे कि हम यहाँ पर दिखा देते हैं, मान लीजिए मेरा नंबर जो है वो एट्टी नाइन है, ठीक है, तो हम यहाँ पर सिर्फ एट्टी नाइन यहाँ पर इंटर कर दिए। उसके बाद यहाँ पर सब्जेक्ट में फिर से जाएंगे, मतलब पांच सब्जेक्ट आपका मिनिमम होना चाहिए, ठीक है। अगर उसके बावजूद भी आपका कोई सब्जेक्ट और भी है तो देखिए यहाँ पर आपको पाँच का ऑप्शन दिया हुआ है, क्लियर है, पर आपका चार ही इंटर करना मेन इंपॉर्टेंट है, पांचवा सब्जेक्ट आपका यहाँ पर काउंट नहीं होगा, बट आपको यहाँ पर भर देना पड़ेगा, क्लियर है, ये बात छोड़िएगा नहीं। उसके बाद यहाँ पर क्या करिएगा, अगर आपको यहाँ पर और भी कॉलम चाहिए, आपका छठा भी कोई सब्जेक्ट है, तो फिर आप यहाँ पर सिली एड मोर पे क्लिक करेंगे। देखिए यहाँ पर जैसे एड मोर पे क्लिक किया, यहाँ पर सिक्स कॉलम आ गया। उसके बाद इसका नंबर यहाँ पर आप फिलअप कर लेंगे, क्लियर है। यहाँ पर देख लीजिए सारा नंबर मैं फिलअप कर लिया हूँ, आपको मैं एग्जांपल के लिए दिखा दूँगा। अगर आप चाहते हैं कि हम इसको डिलीट करना चाहते हैं या ये डिलीट करना चाहते हो तो आप सिंपली यहाँ पर डिलीट करेंगे, ये डिलीट हो जाएगा। बट ये जो चार है वो आपको फिलअप करना पड़ेगा, ये इंपॉर्टेंट है, क्लियर है। चलिए हम यहाँ पर अपना फिलअप करते हैं। उसके बाद सिंपली यहाँ पर सेव एकेडमिक इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करेंगे। तो चलिए यहाँ पर हम अपना पूरा डिटेल को फिलअप करते हैं।
यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर मैं सारे डिटेल को यहाँ पर फिलअप कर चुका हूँ। यहाँ पर देखिए अब जो मेरा नंबर था स्टूडेंट का, इंग्लिश में, फिजिक्स में, उसके बाद केमिस्ट्री में, बायोलॉजी में, कंप्यूटर साइंस में, यहाँ पर पॉइंट जीरो जीरो आप मत दीजिएगा, कोई ज़रूरी नहीं, सीधा आप नंबर जितना होगा उतना आप दीजिएगा। अगर आपको और भी और कॉलम ऐड करना है तो आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं, अभी हमको नहीं करना इसलिए हम सिंपली ये इनको हम डिलीट कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पर पांच सब्जेक्ट था तो पांचों का यहाँ पर मैंने अपना जो नंबर है वो मैं दे दिया, क्लियर है। तो यहाँ पर सिंपली जो है सेव एकेडमिक इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखिए ये जो ऑप्शन है सेव एकेडमिक इन्फॉर्मेशन, आप इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर ये सबमिट हो जाएगा। सबमिट होने के बाद क्या ऑप्शन खुलकर आता है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। जैसे भी यहाँ पे मैं सबमिट किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो ऑप्शन खुलकर आया वो हमारा एकेडमिक इन्फॉर्मेशन भी सबमिट हो चुका है, ये ग्रीन हो चुका है। और यहाँ पर एक ऑप्शन खुलकर आ गया success data save successfully saved, ठीक है, मतलब कि यहाँ पर सेव हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है कि कौन से यूनिवर्सिटी में अप्लाई करेंगे तो आपका कितना मिनिमम परसेंटेज होना चाहिए, कोर सब्जेक्ट लेते हैं तो क्या-क्या होना चाहिए, ये सारी डिटेल, ठीक है। यहाँ पर देखिए इनका जो है यहाँ पर शो कर गया ओवरऑल जो मार्क्स इसका सिक्सटी परसेंट है, इंग्लिश फिजिक्स केमिस्ट्री में कितना मार्क्स है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। अभी आपके पास ऑप्शन है, अगर आपको कुछ, कुछ गलती हुआ तो आप यहाँ पर वो want to edit academic information पे एकेडमिक इन्फॉर्मेशन एडिट कर सकते हैं, want to edit personal information पे यहाँ पर क्लिक करके पर्सनल इन्फॉर्मेशन को भी एडिट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर मेन आपको यहाँ पर जो अब करना है वो अब आपको यहाँ पर सिलेक्शन करना है अप्लाइंग फॉर डिसिप्लिन, आप कौन से डिसिप्लिन के लिए अप्लाई कर रहे हैं वो आपको भी यहाँ पर चूज़ करना है, ठीक है, कि कौन से कॉलेज में आप अप्लाई करेंगे, ठीक है। यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको बता दें कौन-कौन सारे यूनिवर्सिटीज़ हैं, Vinoba Bhave sorry B B M K U, Vinod Bihari Mahato Koylanchal university, doctor Shyama Prasad Mukherjee university, Jamshedpur women's college, Nilambar Pitambar, Ranchi university, Sidho Kanhu, Vinoba Bhave university Hazaribagh. तो सिंपली हम यहाँ पर अपने अनुसार जो भी यूनिवर्सिटी में अप्लाई करना होगा आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर देखिए विनोबा भावे सेलेक्ट किए तो यहाँ पर जो जो कॉलेज विनोबा भावे से एफिलिएटेड है वो यहाँ पर सारा लिस्ट आ जाएगा, ठीक है। तो आपके अनुसार ये पता होना चाहिए कि कौन सी कॉलेज आपकी कौन सी यूनिवर्सिटी के अंदर आता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर सिंपली जो कॉलेज में हमको सिलेक्शन लेना है वो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं, गिरिडीह कॉलेज, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन आ खुलकर आ गया, यहाँ पर आप देख सकते हैं सेलेक्ट डिसिप्लिन, कौन से डिसिप्लिन से, तो यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन मिलेगा, ऑनर और जनरल, ऑनर्स और जनरल। आपके अनुसार जो भी सेलेक्ट करिएगा वो आपको यहाँ पर मिलेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। यहाँ पर देखिए आपको सिंपली ऑनर पे सेलेक्ट करना है या फिर जनरल पे, जनरल कोर्स लेंगे तो जनरल, ऑनर्स पे ऑनर्स, तो ऑनर्स पे सेलेक्ट कर लेते हैं। जैसे ही सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर सेलेक्ट स्ट्रीम पूछ रहा है, तो यहाँ पर कौन से स्ट्रीम के लिए अप्लाई करना है आपको, ठीक है। तो यहाँ पर आपको देखिए क्या क्या ऑप्शन दे रहा है, bachelor of science, bachelor of arts, bachelor of commerce. तो सिंपली अपने अनुसार आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे जो भी आपको सेलेक्ट करना है। अगर कोई स्टूडेंट है आर्ट्स से अपना बैचलर डिग्री कंप्लीट करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं सेलेक्ट करके, बट यहाँ पर हम जो सेलेक्ट करेंगे अपने अनुसार बैचलर ऑफ साइंस। कोई भी यूनिवर्सिटी को यहाँ पर सेलेक्ट करके, कॉलेज सेलेक्ट करके अपना फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ के बाद सबका प्रोसेस सेम है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
हमको यहाँ पर नेक्स्ट हमारा सब्जेक्ट चूज़ करने का ऑप्शन दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर हमको यहाँ पर जूलॉजी ऑनर्स चूज़ करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर बता दें, यहाँ पर आपको सबसे बड़ी बात है, यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है, क्या करना है वो देख लीजिए। यहाँ पर हमारा जो है क्या लिखा हुआ है, applying for U G H for honours B S C zoology, ठीक है। यहाँ पर देखिए फर्स्ट आपका कोर इलेक्टिव होगा, यहाँ पर जूलॉजी है। उसके बाद जेनरिक इलेक्टिव में हमारा केमिस्ट्री या एबिलिटी इन्हेंसमेंट में इंग्लिश है, ठीक है। इसके साथ साथ बता दें कोर सब्जेक्ट आपका कहीं चेंज नहीं होगा, देख लीजिए। उसके बाद जेनरिक इलेक्टिव भी आपका चेंज नहीं होगा, ओके। बच गया यहाँ पर A E C C ability enhancement, तो यहाँ पर आपको बता दें, यहाँ पर देखिए उर्दू है, हिंदी है और इंग्लिश है। अपने अनुसार आपको जो सिलेक्शन करना है वो आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो सिंपल यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लिया हूँ सब्जेक्ट को। उसके बाद यहाँ पर हम आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर सिंपली ये ये जो ऑप्शन दिख रहा है ऐड डिसिप्लिन, यहाँ पर दो ऑप्शन पे आप सेलेक्ट नहीं कर सकते, कोई भी एक ऑप्शन को सेलेक्ट करके आगे बढ़िएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ऐड डिसिप्लिन पे क्लिक करेंगे। चलिए हम यहाँ ऐड डिसिप्लिन पे क्लिक करते हैं। जैसे ही यहाँ पर ऐड डिसिप्लिन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर क्या ऑप्शन खुल कर आया, ठीक है। यहाँ पर हमको यहाँ पर बता रहा है, क्या बता रहा है, वेरीफाई करने के लिए एक बार बोला जा रहा है। तो हम यहाँ पर एक बार फिर से देख लेंगे कि विनोबा भावे यूनिवर्सिटी हजारीबाग के अंदर कॉलेज का नाम जो है मेरा गिरिडीह कॉलेज गिरिडीह है। यहाँ पर ऑनर्स है, बैचलर ऑफ साइंस हम यहाँ पर चूज़ किए हैं, स्ट्रीम नेम, ठीक है। यहाँ पर सब्जेक्ट आप देख लीजिएगा एक बार, कंफर्म हो जाइएगा। कोर में आप जूलॉजी है, जनरल इलेक्टिव में केमिस्ट्री है और एबिलिटी इन्हेंसमेंट्स ए सी सी में इंग्लिश है, ठीक है। अगर ये सारे डेटा आपका सही है तो सिंपली आप यहाँ पर आगे बढ़ सकते हैं, या तो फिर आपको अगर चेंज करना है तो डिलीट पे क्लिक करके डिलीट करके फिर से आप कोर्स को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मेरा यहाँ पर सारा डेटा सही है, तो सिंपली हम यहाँ पर जो क्लिक करेंगे वो सेव एंड वेरीफाई पे क्लिक करेंगे, ठीक है। यहाँ पर सेव एंड वेरीफाई पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको कंप्लीट डिटेल एक बार खुलकर आ जाएगा। आपको यहाँ पर सारे डिटेल को देख लेना है, उसके बाद ही यहाँ पर आगे बढ़ना है, ठीक है। सारा डिटेल यहाँ पर खुलकर आ जाएगा, आप अपने अनुसार यहाँ पर मिला लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे बता दें ये जो चेक मार्क है सब में आपको यहाँ पर टिक करना है। कौन कौन सारे चेक मार्क में, तो पर्सनल इन्फॉर्मेशन पे यहाँ पर क्लिक करिएगा, वेटेज इन्फॉर्मेशन पे भी, और address information, previous year academic information, और फिर अप्लाइड डिसिप्लिन इन्फॉर्मेशन और I have confirm that पे। मतलब यहाँ पर जो आपको दिख रहा होगा ये सारे पे आपको कुछ चेक मार्क करके यहाँ पर सिंपली आपको देखिए ऑप्शन दिख रहा होगा। यहाँ पर अगर आप एक बार कर देते हो तो आपको चेंज का ऑप्शन नहीं मिलेगा। कंफर्म एंड सबमिट पे यहाँ पर क्लिक करेंगे, जैसे ही यहाँ पर कंफर्म एंड सबमिट पे क्लिक करेंगे यहाँ पर जो है खुलकर आ जाएगा कंप्लीट। यहाँ पर डेटा जो हम सबमिट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर हमारा जो बच जाता है वो सिर्फ पेमेंट सेक्शन बच जाता है। क्लियर है, यहाँ पर पेमेंट सेक्शन मेरा बच गया है। अभी हम यहाँ पर क्या करेंगे, नीचे जाएंगे।
जैसे ही हम यहाँ पर पेमेंट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर बता दें आपको, जैसे ही थोड़ा सा नीचे आएंगे यहाँ पर ऑप्शन दिख रहा होगा पे नाउ का, ठीक है। ये हमारा पे नाउ का ऑप्शन दिख रहा है आपको। सिंपली यहाँ पर पे नाउ पे क्लिक करके हम यहाँ पर पेमेंट पे यहाँ पर क्लिक करेंगे। तो चलिए अब पेमेंट का प्रोसेस कैसे करना है वो मैं आगे आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर बता दें ये यूनिवर्सिटी का जो फ़ीस है वो दो सौ है। आप देख लीजिए सबका फ़ीस यहाँ पर नहीं होगा, सबका फ़ीस अलग-अलग होता है। वो अपने अनुसार जो जो यूनिवर्सिटी है वो उसका यहाँ पर अलग-अलग फ़ीस होता है, आप यहाँ पर देख लीजिएगा। हम यहाँ पर पेमेंट के ऑप्शन पे आ गए। सिंपली यहाँ पर आप जो पेमेंट कर सकते हैं वो यहाँ पर क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या फिर नेट बैंकिंग, कैश या वैलेट या ईएमआई या यूपीआई के माध्यम से कर सकते हैं। तो सिंपली हम यहाँ पर यूपीआई के माध्यम से करेंगे तो यहाँ पर यूपीआई पे क्लिक करेंगे। उसके बाद अगर आप यूपीआई चलाते हैं तो यहाँ पर आपका जो है फ़ोनपे, गूगल पे, अमेज़न पे, भीम, पेटीएम और बहुत सारा है। तो हम यहाँ पर फ़ोनपे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हमको यहाँ पर जो है कंप्लीट डेटा को फिलअप करना है। यहाँ पर हमको मांग रहा है अपना जो फिर हमारा यूपीआई आईडी है वो यहाँ पर एंटर करना है। तो अपने अनुसार जो भी आप करेंगे वो अपना कर लीजिएगा, आप देख के। हम यहाँ पर अपना जो है यूपीआई आईडी डाल दिए। सिंपली यहाँ पर पे नाउ पे क्लिक करेंगे। जैसे ही पे नाउ पे क्लिक करेंगे यहाँ पर देखिए आपको दिख सकता है कंप्लीट यहाँ पर जो टू हंड्रेड रुपीज़ इनका फ़ीस, ये जो इनका कन्वीनियंट चार्ज है वो पॉइंट आठ पैसा और टैक्स जो है वो पॉइंट वन फोर पैसा। कंफर्म पे यहाँ पर जैसे देख लीजिएगा, उसके बाद यहाँ पर कंफर्म पे क्लिक करिएगा। कंफर्म पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये जो है कंफर्मेशन के लिए आपको यहाँ पर आपको यूपीआई पे पेमेंट करना है। ये अलग पेमेंट है, आप यहाँ पर कार्ड से भी पेमेंट ओटीपी आएगा आपको एंटर करके यहाँ पर कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो पेमेंट है वो पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। यहाँ पर पेमेंट अगर फेल होता है तो उस पर मैं भी वीडियो बना चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा या आई बटन पे दे दूंगा, आप वहाँ पर जाकर देख लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए क्या क्या दिख रहा है आपको, पेमेंट सक्सेसफुली का ऑप्शन है। यहाँ पर फिर गो टू पेमेंट डैशबोर्ड पर क्लिक करके आप पेमेंट डैशबोर्ड पर जा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सिंपली हम यहाँ पर देखिए हमारा पेमेंट सक्सेस हो चुका है। तो हम क्या करेंगे, इस पेज को यहाँ पर कट करके फिर से हम जो है वहाँ पर Chancellor portal के वेबसाइट पर जाकर लॉगिन करके प्रिंट आउट करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं पेमेंट मेरा कंप्लीट होने के बाद फिर भी फिर मैं आ गया झारखंड यूनिवर्सिटीज़ के पोर्टल पे। यहाँ पर हमको लॉगिन पे क्लिक करना है अपना डिटेल को डालकर। यहाँ पर मेरा फिर से डैशबोर्ड खुल चुका है, आप देख सकते हैं। मैं यहाँ सिक्योरिटी रीज़न के लिए यहाँ पर मैं ब्लर कर दिया हूँ, ठीक है। आपको यहाँ पर देखिए नीचे आएंगे तो यहाँ पर क्या आपको ऑप्शन मिल रहा है, ठीक है। यहाँ पर जो है आपको दिख रहा होगा एप्लीकेशन नंबर और एंट्री डेट कब हुआ है और सेशन वेशन सारा कंप्लीट, पेमेंट जो सेक्शन है वो यहाँ पर भी दिख रहा है। तो यहाँ पर सिंपली व्यूज़ पे क्लिक करेंगे। जैसे ही व्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए क्या ऑप्शन आपका खुलकर आ रहा है। जैसे यहाँ पर आए ऑप्शन पे तो फिर यहाँ पर हमको देखिए क्या दिखा रहा है, ठीक है। पेमेंट स्टेटस में यहाँ पर हमको पेड और व्यू रिसिप्ट का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये आप बता दें ये वाला भी प्रिंट कर सकते हैं या फिर व्यू रिसिप्ट पे क्लिक करेंगे तो प्रिंट हो जाएगा। व्यू रिसिप्ट पे जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर देखिए जो आप पेमेंट किए हैं वो उसका रिसिप्ट यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर जो भी पेमेंट किए उनका रिसिप्ट यहाँ पर आपको मिल जाएगा, या तो फिर आप यहाँ पर प्रिंट हॉल रिसीव पे क्लिक करके यहाँ पर पूरे डिटेल वाला रिसीविंग को प्रिंट आउट कर सकते हैं। ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा होगा। देखिए यहाँ पर ये सारे पेंडिंग है, approve by university, approve by college, application admission status. ये आपका जब वहाँ पर मेरिट लिस्ट आएगा तो सिलेक्शन होगा। तो यहाँ पर इस वीडियो में मैंने कंप्लीट जाना कि यहाँ पर कैसे आप अप्लाई करेंगे, इस पोर्टल पर कैसे अप्लाई करेंगे, पूरी तरह से मैं प्रोसेस बताया आपको, कोई तरह का दिक्कत नहीं। इसके बावजूद भी अगर आपको पेमेंट करने या किसी भी तरह से परेशानी है तो प्लीज़ आप हमें कमेंट करिए। वीडियो थोड़ा लंबा हो गया इसके लिए सॉरी, तो आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन बताना था। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी को यहाँ पर अपना एडमिशन ले सके और फिर कम्प्लीटली ईजी वे में उसका एडमिशन हो जाए। तो thanks for watching, have a nice day.